नमस्कार दोस्तों, civil Gyaan में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि drain का कंस्ट्रक्शन किस तरीके से होता है, उसकी typical ड्राइंग कैसी होती है, उसका रेनफोर्समेंट कैसा होता है, drain कहाँ पे बनती है, ये सब हम आज जानेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम बोलते हैं drain, लेकिन एक्चुअली उसका नाम होता है storm water drain. स्टॉर्म मतलब बारिश, बारिश का पानी drain करने के लिए जो स्ट्रक्चर बनाया जाता है उसको storm water drain बोलते हैं, या उसको टिपिकली हम लोग drain भी बोल सकते हैं। ठीक है, तो वैसे जनरली जो है कंस्ट्रक्शन जो है वो आरसीसी मतलब रेनफोर्स रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट में किया जाता है। ठीक है, वो इसलिए किया जाता है क्योंकि अर्थ प्रेशर जो है वो जो रोड के साइड से जो आता है वॉल पे, वो हमारी ईंट वाली दीवार जो है उतना अच्छे से नहीं नहीं ले पाती है लोड जितना अच्छे से हमारा कंक्रीट ले लेता है, रेनफोर्स कंक्रीट सीमेंट ले लेता है, सीमेंट कंक्रीट ले लेता है, सॉरी। ठीक है, तो कुछ इसके ड्राइंग्स हैं, कुछ typical सेक्शंस होते हैं, हाइट के ऊपर सेक्शंस होते हैं और वेरिंग हाइट में भी होते हैं सेक्शंस। तो उन सारे सेक्शंस को आज हम लोग समझेंगे यहाँ पे। तो चलिए चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे, और कंप्यूटर की स्क्रीन पे हम लोग समझते हैं कि typical ड्राइंग कैसी होती है रेनफोर्समेंट सॉरी RCC drain की। ठीक है, तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे। तो अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको एक typical ड्राइंग दिख रही है जहाँ पे कुछ यू शेप में आपको आरसीसी यहाँ पे drain दिख रही है। ठीक है, अब इसका ग्रेड क्या है, इसका रेनफोर्समेंट क्या क्या है, वो सब हम लोग अब इस ड्राइंग में जानेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि इसका यू शेप है और उसमें जो है यहाँ पे डायमेंशंस आपको क्या क्या दिए हुए हैं। यहाँ पे ऊपर में 200 mm का यहाँ पे विड्थ दिया हुआ है वॉल का, इधर भी 200 mm है और 750 mm यहाँ पे इसकी बीच वाला इसका स्पान दिया गया, मतलब इस drain की जो है बीच में जो विड्थ है, जो क्लियर स्पान जिसको बोलते हैं, वो 750 mm है। उसके अलावा 200 mm की यहाँ पे राफ्ट है, 100 mm की यहाँ पे पीसीसी है। ये एक यहाँ पे typical RCC storm water drain यहाँ पे हो गई है। अब इसका जो है कंस्ट्रक्शन कहाँ कहाँ पे किया जाता है, ठीक है। अब ये आ, service road देखा होगा आपने, जब भी आप कोई फ्लाईओवर बनाते हैं तो उसके साइड में जो है service road होता है, उसके नीचे आपको ड्रेनेज वाटर को ड्रेनेज करने के लिए drainage system बनाना पड़ता है। अगर आ, जो रोड है उसके बगल में जो ज़मीन है उसके लेवल पे ही है, वहाँ पे आप लोग कोई खाई खोद के उसमें पानी नहीं बहा सकते हैं, तो फिर आपको वहाँ पे drain का कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। दूसरा, आपने देखा होगा सिटी में आप लोग रोड पे निकलते हैं तो साइड में चैम्बर्स होते हैं, छोटे छोटे चैम्बर्स होते हैं, उनके नीचे drain बनी हुई होती है। तो जो सिटी में जो बनाया जाता है, सिटी में क्या होता है, पूरा लेवल एक जैसा होता है, तो वहाँ पे आप लोगों को drain देने की ज़रूरत रहती है, वहाँ पे आपको पानी कहीं ना कहीं निकालना है, इसलिए वहाँ पे drain बनाना ज़रूरी होता है। तीसरी तीसरे केस में drain होती है मीडियन में।
जो अपना रोड का मीडियन होता है, फोर लेन का आपने देखा होगा, फोर लेन के बीच में चौड़ा जो स्पेस आप जिसको अपन मीडियन बोलते हैं, वहाँ पे जो एक छोटी सी drain बनाई जाती है। जब क्या होता है कि सुपर एलिवेशन जहाँ पे होता है ना, मान लीजिए रोड ऐसे टर्न कर रहा है, जब टर्न करता है रोड तो सुपर एलिवेशन में जाता है, तो इस साइड वाला पानी तो निकल जाता है, लेकिन इस साइड वाला पानी नहीं निकल पाता है, वो मीडियन की तरफ जाता है। तो उसको मीडियन में लेके मीडियन में drain बना के उस पानी को निकाला जाता है। तो ये तीन टाइप के अभी तक जितने भी मैंने देखे हैं स्ट्रक्चर, तीन तरह की मैंने RCC drain देखी है। मैंने फर्स्ट टाइम जब काम किया था तो वो मैंने चित्तौड़गढ़ के पास में किया था, drain नहीं बनाई थी, लेकिन वहाँ पे जो कैनाल रहती है, वाटर कैनाल, उसको हम लोगों को पास करवाना था। हमारा वीयूपी था, वीयूपी के पास से कैनाल जा रही थी, तो वीयूपी के जो फीलिंग होती है वीयूपी के अगल बगल में रोड को ऊपर उठाने के लिए, उसके नीचे हम लोगों ने box culvert का कंस्ट्रक्शन किया और उसके साइड से हम लोगों ने drain निकाल दी, जो आगे जाके वापस से जो पुराना स्ट्रक्चर था उसमें मिल गई। तो हम लोगों ने वहाँ पे एक drain का कंस्ट्रक्शन किया, चौड़ी बनाई थी, drain नहीं कह सकते हैं, कैनाल का कंस्ट्रक्शन था, लेकिन फिर भी हम लोगों ने drain की उसकी ड्राइंग को रेफर करके और वहाँ पे हम लोगों ने drain बनाई थी वहाँ पे। तो drain का आप लोगों ने डायमेंशन तो देख लिया, अब चलिए इसका रेनफोर्समेंट यहाँ पे देख लेते हैं, रेनफोर्समेंट क्या क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए, इसमें जो रेनफोर्समेंट दिया गया है वो नीचे में यहाँ पे एक मेन बार जो है वो टेन एम एम का दिया गया है 150 सेंटर टू सेंटर की स्पेसिंग पे। और यहाँ पे एम फिफ्टीन की यहाँ पे पीसीसी की हुई, ठीक है, वो एम फिफ्टीन का ग्रेड है, उसको छोड़िए, हम लोग रेनफोर्समेंट देख रहे हैं अभी। और यहाँ पे नीचे एट एम एम का 150 सेंटर टू सेंटर की स्पेसिंग में यहाँ पे बाइंडर दिया हुआ है राफ्ट का। ये यहाँ पे सिंगल रेनफोर्समेंट है, कुछ ड्रेन्स में डबल रेनफोर्समेंट भी होता है, ठीक है। उसके अलावा वाल में भी देखिए सिंगल रेनफोर्समेंट नहीं है, और ये यहाँ पे वापस से ये यहाँ पे एल होके और इधर में एल होके यहाँ पे आ, दो एल बनाए गए हैं। और उसके साथ ही यहाँ पे इसके बाइंडर की स्पेसिंग 8 एम एम और 150 की स्पेसिंग यहाँ पे दी गई, 8 एम एम का बार है और 150 सेंटर टू सेंटर यहाँ पे इसकी स्पेसिंग है। उसके अलावा यहाँ पे 10 एम एम डाया का यहाँ पे स्टील लगा है, मेन बार ये वर्टिकल बार है, और ये 100 M M centre to centre पे लगा हुआ है, ठीक है। इसकी हाइट जो है वो 900 एम एम है। इसका रेनफोर्समेंट निकालना बहुत ईजी है, आप लोग इजीली निकाल सकते हैं इसका रेनफोर्समेंट, ठीक है। आपने इतने सारे मेरे वीडियोस देखे ही हैं, नहीं देखे हैं तो आप देखिएगा। मैंने एक वीडियो बना रखा है कि bar bending schedule किस तरीके से बनता है, तो bar bending schedule के ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा आ, कि वहाँ पे बार बेंडिंग हम लोग कैसे करते हैं और उसकी डायमेंशंस कैसे निकाली जाती है। मैंने एक्सेल शीट में बना के दिखाया हुआ है, लेकिन आप उसको जनरल वे में भी उसको समझ सकते हैं इजीली। मैंने पूरी कैलकुलेशन करके वहाँ पे दिखाया हुआ है। तो ये कुछ इस तरीके से हमारा RCC drain का कंस्ट्रक्शन होता है। इसमें क्या होता है, आप लोगों को यहाँ पे इसमें ग्रेडियंट भी देना पड़ता है, ग्रेडियंट सॉरी मतलब स्लोप देना पड़ता है। वाटर के फ्लो करवाने के लिए आपको स्लोप तो चाहिए ना कुछ ना कुछ। मान लीजिए आपका रोड सेम लेवल पे है सेम लेवल पे, जैसे मान लीजिए service road है, आपका ये पूरा जो रोड जा रहा है वो सेम ग्रेडियंट पे है, लेकिन आपको तो वाटर को फ्लो करवाना है, तो वाटर को फ्लो करवाने के लिए क्या करेंगे आप लोग, आपको स्लोप देना पड़ेगा ना, तभी तो वाटर जाएगा ना। एक जैसा रहेगा तो पानी रुका हुआ रहेगा, तो वैसा नहीं हो, उसके लिए हम लोग स्लोप देते हैं। तो slope generally one is to thousand M M का दिया जाता है, मतलब एक मीटर में एक एम एम का स्लोप, मतलब हंड्रेड एम एम में हंड्रेड एम एम का स्लोप। मतलब अगर drain इस जगह से हंड्रेड मीटर पे गई तो हंड्रेड एम एम डाउन हो जाएगी। और हम लोगों को क्या करना है कि service road के लेवल पे ही हम लोगों को drain रखना है। service road से थोड़ी सी ऊपर होती है हाइट में, ताकि जो service road का पानी है वो drain के अंदर जा सके। drain के अंदर जाने के लिए छोटे छोटे से पिट होल छोड़े जाते हैं, आ, बिल्कुल छोटे छोटे से आ, ये साइज़ होगी, लगभग हंड्रेड एंड टेन एम एम की साइज़ भी होती है, और कुछ लोग बड़ा भी छोड़ देते हैं, contractor के हिसाब से छोड़ देते हैं वो लोग, उसमें से आ, पानी जाता है तो थोड़ी हाइट रहती है, कम से कम इतनी हाइट रहती है, वन फिफ्टी के आसपास या टू हंड्रेड एम एम के आसपास हाइट रहती है, वो स्लैब के मिला के हो जाती है ऊपर। ये तो अपनी ओपन drain है, लेकिन स्लैब को मिला के वहाँ पे पूरी आ, वो हाइट हो जाती है, ज़्यादा हाइट हो जाती है। लेकिन उस पानी को निकालने के लिए कम से कम जो drain होने के लिए कम से कम अपने को वो जो होल है उसके लिए जगह चाहिए, तो उतनी मतलब हंड्रेड एम एम नहीं वन फिफ्टी एम एम के अराउंड जो है वहाँ पे जगह छोड़ दी जाती है। तो स्लोप भी बनाना हम लोगों को ज़रूरी है। कहीं कहीं पे क्या होता है कि रोड ऊपर की तरफ जाता है और drain नीचे की तरफ जाती है, तो वहाँ पे क्या होता है हाइट वेरी होती है, तो वहाँ पे रेनफोर्समेंट भी वेरी होता है। ये तो सेम हाइट के लिए रेनफोर्समेंट है जो हमने देखा अभी, लेकिन अलग अलग हाइट पे आपने देखा होगा ना रिटेनिंग वाल में आप लोग देखते होंगे कि अलग अलग सेक्शंस होते हैं और अलग अलग रेनफोर्समेंट होता है, तो सेम इसमें भी केस होता है। आप लोग देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ एक जनरल वे में। ये देखिए यहाँ पे कुछ ड्रेन्स हैं सिक्स हंड्रेड एम एम की और सिक्स हंड्रेड एम एम विड्थ की यहाँ पे drain है छोटी वाली, ये हाइट इसमें वेरी कर रही है, इधर सेवन फिफ्टी एम एम है, इधर सिक्स हंड्रेड एम एम है, तो इसका रेनफोर्समेंट कुछ वेरी कर रहा होगा। मैंने इस पर ध्यान दिया नहीं है अभी, और ये मैं बताना भी नहीं चाहता हूँ आपको, मैं आपको बस एक जनरल चीज़ यहाँ पे बताना चाहता हूँ। ये देखिए आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे तो यहाँ पे देखिए फिफ्टीन टू टू थाउजेंड, वो तो आपका नाइन हंड्रेड एम एम का था, यहाँ पे फिफ्टी, फिफ्टीन हंड्रेड मतलब डेढ़ मीटर से लेकर दो मीटर तक की हाइट पे देखिए किस तरीके से ये आ, वे, वेरी हुआ है यहाँ पे रेनफोर्समेंट। यहाँ पे दो जाली वाला रेनफोर्समेंट आ गया है drain में। उसी तरीके से आ, ये इसका विड्थ के हिसाब से भी यहाँ पे रेनफोर्समेंट कुछ वेरी हुआ होगा, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे 500 टू 1000 एम एम यहाँ पे इसका दिया हुआ है, इधर भी 100 टू 1500 के हिसाब से यहाँ पे दिया हुआ है यहाँ पे इसका डायमेंशन, और इसकी अलग अलग यहाँ पे रेनफोर्समेंट डिटेल बनाई गई है, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके की डिटेल्स होती हैं जो हमारी drain में वेरी करती है। तो कुछ इस तरीके से ये यहाँ पे इसका कंस्ट्रक्शन होता है। और इसका कंक्रीट निकालना भी इजी है, कंक्रीट निकालना तो कोई दिक्कत वाली बात होगी नहीं आपके लिए, आप लोग इजीली निकाल सकते हैं। आपको विड्थ चाहिए, हाइट चाहिए और लेंथ चाहिए, उसके हिसाब से आप लोग यहाँ पे इसका कंक्रीट निकाल सकते हैं। रेनफोर्समेंट भी निकालना इजी है, वो वीडियो देखिए आप लोग बहुत ही इजीली समझ जाएंगे किस तरीके से इसका रेनफोर्समेंट की क्वांटिटी का कैलकुलेशन होगा।
तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को समझ में आया होगा वीडियो। समझ में आया तो लाइक ज़रूर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन का नोटिफिकेशन, जो अपना बेल आइकन है उसको दबा दीजिए ताकि जितने भी अपने वीडियो अपलोड के नोटिफिकेशन हो वो आपको मिल जाए नोटिफिकेशन के जरिए। और उसके अलावा आपको वीडियो शेयर भी करना है अपने दोस्तों के साथ में ताकि वो भी इस वीडियो का आनंद उठा सके। इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर कुछ नया लेके मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।